नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ऋतिक बोथरा और आप देख रहे हैं हमारा अपना चैनल Garima Bothara। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि इस वीडियो में मैं जो आपको जानकारी दूंगा वो जुड़ी हुई है लोकसभा के साधारण निर्वाचन 2019 के परिणाम और रुझान के बारे में। दोस्तों, मैं बता दूं कि रुझानों में आप देख ही सकते हैं कि भारतीय जनता पार्टी ने 300 से अधिक सीटों पर दोस्तों लीड बनाई हुई है। कांग्रेस और यूपीए का जो गठबंधन है दोस्तों, उसने भी 115 से अधिक सीटें प्राप्त कर ली है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप हर एक सीट का दोस्तों परिणाम किस प्रकार देख सकते हैं, क्योंकि दोस्तों आप टीवी पर देख रहे हैं तो आप हर एक सीट का परिणाम नहीं देख पा रहे हैं, आप केवल राज्यवार देख पा रहे हैं, क्योंकि भारत में उनतीस राज्य और पाँच सौ बयालीस सीटों पर चुनाव हुए थे, एक सीट में चुनाव नहीं हुआ था, तो उसमें हर एक सीट आप कवर नहीं कर पा रहे हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ मैं आपको बताऊंगा कि आप हर एक सीट पर किस प्रकार से है वो परिणाम देख सकते हैं। लोकसभा चुनाव का कौन सी पार्टी है वो किस सीट पर आगे चल रही है, कौन सा प्रत्याशी है वो कितने वोटों से आगे चल रहा है, किस प्रत्याशी को मिले हैं कितने वोट, दोस्तों मैं आपको सब बताऊंगा। लेकिन यदि अभी तक आपने अभी हमारे अपने चैनल Garima Bothara को Subscribe नहीं किया है तो Subscribe कर लीजिए और Bell Icon Button को जरूर दबा दीजिए, जिससे आपको सभी प्रकार के नोटिफिकेशन है वो मिल सके जल्द से जल्द। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों एक तो मैंने आपको लिंक का वो डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया, वहां पर सीधा जाकर है वो परिणाम देख सकते हैं। और दूसरा मैं आपको बता रहा हूं कि आप गूगल पर या क्रोम पर कहीं पर जाइए और दोस्तों वहां पर लिखिए ECI result, इसका मतलब हो गया election commission of India result. जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे दोस्तों, आप देखेंगे कि आपके सामने ऐसा पेज ओपन होगा। यहाँ पर दोस्तों जो पहली वेबसाइट आ रही है आपको उसी पर क्लिक करना है। जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे आप देखेंगे कि आपके सामने इस प्रकार का है वो पेज ओपन होगा दोस्तों। और इस प्रकार के पेज में आप देखेंगे दोस्तों कि आपके सामने नीचे है एक सेकंड के बाद में ऑप्शन आएगा, ये देखिए general election 2019 live visit ECI result website. दोस्तों यहाँ पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे उसके बाद में आपको यहाँ पर पीसी पर क्लिक करना है दोस्तों। पीसी पर क्लिक कर दीजिए दोस्तों। जैसे ही आप पीसी पर क्लिक करेंगे आप देखेंगे कि यहाँ पर है वो इंग्लिश में लिखा हुआ आ रहा है, लेकिन मैं आपको बता दूं कि आप है वो लैंग्वेज भी चेंज कर सकते हैं। यदि आप हिंदी में देखना चाहते हैं तो आप दाईं साइड में ऊपर ही ऊपर देखिए दोस्तों, यहाँ पर हिंदी का भी ऑप्शन आ रहा है, आप हिंदी पर क्लिक कर दीजिए। और जैसे मान लीजिए कि आपको देखना है, यहाँ पर आपके सामने देखिए दलवार आप देख सकते हैं परिणाम। जैसे दलवार यदि आपने क्लिक किया यहाँ पर तो आप देखिए ये दलवार आपके सामने आ जाएगा दोस्तों। यहाँ पर आप है वो चूज कर सकते हैं अपना कोई भी राज्य। जैसे मान लीजिए मैं चूज कर रहा हूँ दोस्तों राजस्थान, तो यहाँ पर आपको देखना है राजस्थान। देखिए दोस्तों यहाँ पर राजस्थान आ चुका है। जैसे ही आप राजस्थान पर क्लिक करेंगे ये देख सकते हैं दोस्तों भारतीय जनता पार्टी है वो अभी 25 में से 24 सीटों पर है वो आगे चल रही है और एक सीटों पर है वो राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी यानी हनुमान बेनीवाल की पार्टी आगे चल रही है। कुल मिलाकर 25 की 25 सीटों पर अभी है वो भारतीय जनता पार्टी का गठबंधन और एनडीए गठबंधन है वो आगे चल रहा है दोस्तों। उसके बाद यदि हम बात करें निर्वाचन क्षेत्रवार, ये देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ है निर्वाचन क्षेत्रवार सभी अभ्यर्थी। जैसे ही आप निर्वाचन क्षेत्रवार सभी अभ्यर्थी पर क्लिक करते हैं उसके बाद में आपको दोस्तों यहाँ पर राज्य और निर्वाचन क्षेत्र चुनना होगा। जैसे मान लीजिए हम राजस्थान की बात कर रहे हैं तो हमें राजस्थान चुनना है दोस्तों।
जैसे ही आप राजस्थान चुनेंगे, राजस्थान के बाद में मान लीजिए दोस्तों आपको चूरू लोकसभा सीट देखनी है, तो जैसे ही आप दोस्तों चूरू पर क्लिक करेंगे आप देखेंगे कि आपके सामने इस प्रकार का पेज ओपन होगा और इस प्रकार आप देख सकते हैं दोस्तों, इसमें आप देख रहे हैं जैसे राहुल कस्बा जो भाजपा के प्रत्याशी है उन्हें दोस्तों कुल वोट मिल चुके हैं अभी तक नब्बे हजार सात सौ इक्यानवे वोट मिले हैं दोस्तों उन्हें, भाजपा के प्रत्याशी है। और उसके बाद में रफीक मंडेलिया चल रहे हैं कांग्रेस से, उन्हें मिले हैं पचपन हजार पाँच सौ अड़चास वोट। इसी प्रकार दोस्तों मान लीजिए यदि आप बीकानेर सीट का है वो परीक्षा परिणाम दे, परिणाम देखना चाहते हैं दोस्तों लोकसभा चुनावों का, उनके लिए तो ये परीक्षा ही हो गई दोस्तों। तो आप देखेंगे कि ये अर्जुन राम मेघवाल को यहाँ पर मिल चुके हैं एक लाख बीस हजार पाँच सौ अस्सी वोट और वो एक नंबर पर चल रहे हैं, उन्हें साठ प्रतिशत मत मिला है कुल मत का। उसके बाद में दोस्तों आप देख सकते हैं दो नंबर पर चल रहे हैं आईएनसी यानी इंडियन नेशनल कांग्रेस के मदन गोपाल मेघवाल, उन्हें मिले हैं करीबन करीबन सत्तर हजार वोट, लेकिन अर्जुन राम मेघवाल है वो अभी भी पचास हजार वोटों से दोस्तों आगे चल रहे हैं। उसके बाद यदि आप निर्वाचन क्षेत्रवार रुझान देखना चाहे तो दोस्तों वो भी देख सकते हैं। आपको यहाँ पर निर्वाचन क्षेत्रवार रुझान पर क्लिक करना है, उसके बाद में आपको स्टेट चुनना है दोस्तों। जैसे हम राजस्थान का ही देख रहे हैं दोस्तों, तो आप राजस्थान पर दोस्तों क्लिक कर दीजिए। जैसे ही आप राजस्थान पर क्लिक करेंगे उसके बाद में मान लीजिए दोस्तों आपको राजस्थान पर क्लिक करने के बाद यहाँ देखिए हर एक निर्वाचन क्षेत्र का आपको दिखाएगा। जैसे अजमेर में दिखा रहे हैं दोस्तों निर्वाचन क्षेत्र, निर्वाचन क्षेत्र संख्या तेरह, बहुमत प्राप्त अभ्यर्थी अभी तक भागीरथ चौधरी जिसने बढ़त बनाई हुई है, भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार है। और उन्होंने जो उनके जो पिछले उम्मीदवार है वो है रिजू झुनझुनवाला जो कि इंडियन नेशनल कांग्रेस के है। और दोनों के बीच जो मार्जिन चल रहा है दोस्तों वो चल रहा है सैंतालीस हजार पाँच सौ बासठ वोटों का। और परिणाम की स्थिति है वो आ रही है प्रगति में परिणाम। और जो पिछली बार थे दोस्तों वो यहाँ पर सांवरलाल जाट जीते थे, भारतीय जनता पार्टी के थे और जीते थे वो एक लाख इकहत्तर हजार नौ सौ तिरासी वोटों से दोस्तों। इस प्रकार आप है वो अपना परिणाम देख सकते हैं। और दोस्तों यदि आपने पीसी पर क्लिक नहीं करके यदि आप दोस्तों एसी पर क्लिक करके करते हैं तो भी आप दोस्तों देख सकते हैं परीक्षा परिणाम। इस प्रकार आप लोकसभा चुनावों का है वो परीक्षा परिणाम देख सकते हैं दोस्तों। देखिए पाँच सौ बयालीस निर्वाचन क्षेत्रों में से पाँच सौ ग्यारह की है वो आ चुकी है दोस्तों, रुझान आ चुके हैं। इस प्रकार आप देख सकते हैं दोस्तों दलवार भी अंडमान निकोबार में देखिए, चाहे आप राजस्थान में देखिए, मान लीजिए मैं आपको बता देता हूँ एक और जैसी बात करते हैं सबसे बड़े राज्य उत्तर प्रदेश की, तो उत्तर प्रदेश का दोस्तों क्या हाल चल रहा है मैं आपको बता देता हूँ अभी। जैसे ही आप उत्तर प्रदेश में दोस्तों क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हैं उत्तर प्रदेश में दोस्तों भारतीय जनता पार्टी है वो पैंतालीस सीटों पर है दोस्तों आगे चल रही है। कुल 59 सीटों में से 45 वोटों पर भारतीय जनता पार्टी आगे चल रही है। बहुजन समाज पार्टी है दोस्तों वो आठ सीटों पर आगे चल रही है। और जो कांग्रेस है केवल एक सीट पर दोस्तों अभी वर्तमान में है वो आगे चल रही है। और समाजवादी पार्टी है वो तीन सीटों पर आगे चल रही है दोस्तों। इस प्रकार आप है वो परिणाम देख सकते हैं लोकसभा चुनावों के हर क्षेत्रवार, या आप किस प्रत्याशी को कितने वोट मिले हैं, कौन सा प्रत्याशी उनसे पीछे चल रहा है, आपकी अपनी सीट पर कौन जीत रहा है दोस्तों, सब देख सकते हैं। मैंने आपको डायरेक्ट लिंक प्रोवाइड कर दी है डिस्क्रिप्शन में, वहां पर क्लिक करते हैं सीधा आपको अपना राज्य चुनना है, भाषा चुननी है, निर्वाचन क्षेत्र चुनना है और आप देख पाएंगे लोकसभा चुनाव के सबसे सटीक नतीजे इलेक्शन कमीशन की ऑफिशियल वेबसाइट पर दोस्तों। धन्यवाद दोस्तों, ऐसे और भी वीडियो जैसी और भी न्यूज पाने के लिए Subscribe कर लीजिए हमारे अपने चैनल Garima Bothara को। मैं हूं ऋतिक बोथरा, धन्यवाद।